हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का ऑनलाइन स्टडी सीरीज में स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम पॉलीटेक्निक एवं आईईआरटी एंट्रेंस एग्जाम 2020 में फिजिक्स के मेजरमेंट चैप्टर से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं हम सारे इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखने के लिए मेरे साथ बने रहिए और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए ताकि इससे रिलेटेड मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो का सबसे नंबर वन चलिए क्वेश्चन को मैं पढ़ता हूँ कि क्या क्वेश्चन है कि बालू के एक कण की त्रिज्या 1.6 point six into ten to the power minus four metre है, इस कण की त्रिज्या एंगस्ट्राम में होगी। तो फ्रेंड्स, ये जो क्वेश्चन है आपको स्क्रीन पर दिख रहा है। तो सबसे पहले मैं मीटर और एंगस्ट्राम का जो रिलेशन है वो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, यानी एक एंगस्ट्राम बराबर होता है ten to the power minus ten metre होता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ से एक मीटर बराबर हम कितना एंगस्ट्राम होता है ये फाइंड कर लेते हैं। ठीक है, तो एक मीटर में या ये हो जाएगा ten to the power ten angstrom. ठीक है फ्रेंड्स, तो एक मीटर में ten to the power ten angstrom होंगे। तो इसी तरह one point six into ten to the power minus four metre में इससे हम मल्टीप्लाई कर देंगे ten to the power ten angstrom से। तो इसी तरह one point six into ten to the power minus four into ten to the power ten angstrom से मल्टीप्लाई कर देंगे तो उसकी रेडियस जो है हम एंगस्ट्राम में प्राप्त कर लेंगे। तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा फ्रेंड्स कि one point six into ten to the power ये कितना हो जाएगा माइनस चार और प्लस दस कितना हो जाएगा प्लस छः हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे प्लस छः एंगस्ट्राम हो जाएगा। तो हमारा ऑप्शन नंबर कौन सा दिख रहा है फ्रेंड्स, तो ऑप्शन नंबर हम ए को ए में देख रहे हैं। ठीक है, तो फ्रेंड्स इस वीडियो का जो सेकंड नंबर क्वेश्चन है ये देखिए आपको अब देख दिख रहा होगा कि सेकंड नंबर क्वेश्चन क्या है कि एक मिनट में माइक्रो सेकेंड होते हैं, तो एक मिनट में कितने माइक्रो सेकेंड होते हैं ये हमको बताना है। ठीक है, तो फ्रेंड्स हम जानते हैं कि एक सेकेंड में, यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ कि एक सेकेंड में ten to the power six micro second होते हैं। ठीक है, एक सेकंड में ten to the power six micro second होते हैं, तो हमको बताना है कि एक मिनट में कितने माइक्रो सेकंड होते हैं। तो फ्रेंड्स हम जानते हैं कि एक मिनट में साठ सेकंड होते हैं, तो चूंकि अब देखिए यहाँ पे एक सेकंड में ten to the power six micro second, तो साठ सेकंड में कितने माइक्रो सेकंड, तो हम साठ से मल्टीप्लाई कर देंगे तो यहाँ पे दस के पावर छः में हम क्या करेंगे साठ से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा फ्रेंड्स आंसर क्या आ जाएगा six into ten to the power ये एक जीरो यहाँ पे आ जाएगा तो सिक्स प्लस वन यानी सेवन हो जाएगा, यानी ten to the power seven micro second, यानी ऑप्शन नंबर कितना में दिख रहा है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर बी को हम टिक करेंगे। ठीक है, तो फ्रेंड्स इस वीडियो का जो थर्ड नंबर क्वेश्चन यानी तीसरा क्वेश्चन है, तीसरा नंबर क्वेश्चन देख लीजिए कितना लाजवाब क्वेश्चन है फ्रेंड्स। और ये जो तीसरा नंबर क्वेश्चन है ये आप इसे वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बोल सकते हैं। ठीक है, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है ये हमेशा हर एग्जाम में पूछा जाता है। ये पॉलीटेक्निक एम iert के एंट्रेंस एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को मिस मत कीजिए, ठीक है, और बिना स्किप किए इसे देखते रहिए और पसंद आए तो लाइक और शेयर भी कर देना, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये जो क्वेश्चन है देख लीजिए कि एक माइक्रोन में एंगस्ट्राम की संख्या होती है। तो फ्रेंड्स ये जो क्वेश्चन है दे, देखने में तो सिंपल लग रहा है, लेकिन ये क्वेश्चन को आपको आपसे घुमा के पूछ रहा है, ठीक है। तो एक माइक्रोन में एंगस्ट्राम की संख्या बताना है, तो पहले हम निकालेंगे कि एक माइक्रोन में कितने मीटर होता है और एक एंगस्ट्राम में कितना मीटर होता है, उसके हिसाब से हम इसको हल करेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसको मैं आप, आपको मैं एक अलग पेज पे बता दे रहा हूँ कि जो न्यूमेरिकल है वो थोड़ा आसान नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लिखेंगे कि एक माइक्रोन में, यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ कि एक माइक्रोन में ten to the power minus six metre होता है, ठीक है फ्रेंड्स। इतना तक आपको कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए, अब यहाँ से हम प्राप्त कर लेंगे कि एक मीटर में कितने माइक्रोन हो जाएंगे, तो यह माइनस है तो इधर आएगा तो प्लस में हो जाएगा, यानी ten to the power six micron हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। अब इसी तरह हम जानते हैं कि एक एंगस्ट्राम में ten to the power minus ten metre होता है, तो यहाँ से हम प्राप्त कर लेंगे कि एक मीटर में कितने एंगस्ट्राम की संख्या हो जाएगी, तो ten to the power ten angstrom की संख्या हो जाएगी, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए इसे आप मान सकते हैं कि इसे इक्वेशन वन भी मान सकते हैं, इक्वेशन इसे टू भी मान सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए इस इक्वेशन का जो एल एच एस है वो बराबर है, यानी वन मीटर यहाँ पे भी है और वन मीटर यहाँ पे भी है, तो L S L H S जब बराबर है तो इसका आर एच एस भी क्या होगा, बराबर हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं इजीली कि ten to the power six micron is equal to ten to the power ten angstrom, ठीक है फ्रेंड्स। तो हमको यही बताना है कि एक माइक्रोन में कितने एंगस्ट्राम होंगे। तो चूंकि यहाँ पे आपको देखने को सीधा सीधा मिल रहा है कि ten to the power six का पावर माइक्रोन है, उसमें हम कितना एंगस्ट्राम होंगे, ten to the power ten angstrom. तो यहाँ से एक माइक्रोन में कितने एंगस्ट्राम की संख्या होगी, तो इसे हम डिवाइड कर देंगे one ten to the power six से, ठीक है। तो एक माइक्रोन में हम यहाँ पे लिख सकते हैं ten to the power ten angstrom अपान में ten to the power six, ठीक है। अब ये डिवाइड हो जाएगा तो डिवाइड से कट जाएगा तो कितना हो जाएगा, एक माइक्रोन में ten to the power four angstrom हो जाएंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स मैं आशा करता हूँ ये आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। तो प्लीज़ अगर नहीं समझ में आएगा होगा तो प्लीज़ वीडियो को पीछे भी करके देख सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। अगर नहीं आएगा फिर भी तो हमें कमेंट करके बताइएगा, मैं फिर बता सकता हूँ, ठीक है। तो इस वीडियो का जो अगला नंबर क्वेश्चन है, आइए देख लेते हैं कि अगला नंबर क्वेश्चन क्या है फ्रेंड्स। तो हमारा अगला नंबर क्वेश्चन है, एंगस्ट्राम किस भौतिक राशि का मात्रक है? ऑप्शन है ध्वनि के वेग का, प्रकाश की तरंग दैर्ध्य का, प्रकाश के वेग का, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स आप जानते होंगे, पढ़े होंगे नाइन्थ और टेंथ में कि एंगस्ट्राम जो होता है प्रकाश की तरंग दैर्ध्य का मात्रक हो।
यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है फ्रेंड्स। तो चलिए हम अगले नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं, यानी अगला नंबर क्वेश्चन यानी इस वीडियो का पांचवा नंबर क्वेश्चन है कि वर्नियर कैलिपर्स की अल्पतमांक होती है। तो फ्रेंड्स ये जो क्वेश्चन आपको पांचवा नंबर में लेके आया हूँ, इसे भी आप वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मान सकते हैं, क्योंकि फ्रेंड्स फ्रेंड्स ये जो क्वेश्चन है हमेशा लोगों में कन्फ्यूजन क्रिएट करता रहता है, ठीक है, कि लोग समझते हैं कि 0.01 mm होगा कि 0.02 mm होगा, लेकिन इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको पूरा पूरा बता देता हूँ कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा और वो आंसर हमेशा हमेशा के लिए करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। तो आज के बाद से अगर कोई भी पूछे कि वर्नियर कैलिपर्स की अल्पतमांक कितनी होती है तो 0.02 mm होती है, ठीक है, आप इसे रट सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मैं इस वीडियो का अगला नंबर क्वेश्चन यानी छठवां नंबर क्वेश्चन की बात मैं करता हूँ कि अगला नंबर क्वेश्चन क्या है हमारा। तो आप देख सकते हैं, आपको स्क्रीन पर साफ साफ दिख रहा है कि स्क्रू गेज किस सिद्धांत पर कार्य करता है। तो फ्रेंड्स ये जो स्क्रू गेज होता है वो किस सिद्धांत पे कार्य करता है, ऑप्शन हम देखते हैं कि माइक्रोमीट्री, वर्नियर, पेंच, नॉट, यानी नन ऑफ दिस. तो फ्रेंड्स आपको समझ में आ गया होगा कि जो स्क्रू गेज होता है हमारे पेंच सिद्धांत पे काम करता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर तीन को हम टिक करेंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स सातवां नंबर क्वेश्चन क्या है, आइए उसके बारे में विचार करते हैं। तो सातवां नंबर हमारा क्वेश्चन है कि zero point zero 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 one में कितने सार्थक अंक हैं। तो फ्रेंड्स इसको पहले हम 10 के पावर में कन्वर्ट कर लेते हैं, उसके बाद हम सार्थक अंक फाइंड कर लेते हैं, ठीक है। तो इसको पहले हम सार्थक अंक को हम निकालेंगे, यहाँ पे इसको हम इजीली लिख सकते हैं one into ten to the power minus four, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स ये जो सार्थक अंक का एक रूल होता है कि one into ten to the power में ये प्लस हो या माइनस हो, इसका पावर इस पर कोई इफेक्ट नहीं होता है, ठीक है। तो ये जो संख्या होती है यहाँ पे उसी को हम काउंट करके सार्थक अंक बता देते हैं। तो यहाँ पे जो एक लिखा है तो एक इसका सार्थक अंक हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा option number one is correct answer हो जाएगा, ठीक है। अब फ्रेंड्स फिर भी आपको ये सार्थक अंक वाला क्वेश्चन समझ में नहीं आया हो तो प्लीज़ कमेंट करके बता दीजिए, मैं सार्थक अंक के बारे में एक नया वीडियो बना दूंगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो अब इस वीडियो का आठवां नंबर क्वेश्चन आइए उसके बारे में डिस्कस करते हैं कि संख्या zero point zero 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 six का कोटि मान होगा। तो फ्रेंड्स ये जो कोटि मान वाला भी क्वेश्चन है आप इसे ध्यान से समझ लीजिए। ये जो एग्जाम में ये जो दोनों क्वेश्चन हर बार पूछा जाता है, ये जो पॉलीटेक्निक एवं आईआरटी के एग्जाम में बहुत बार क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो आप इसे इजली भी इसे भी कन्वर्ट कर सकते हैं six into ten to the power minus six में, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये जो इतना तो हो गया, लेकिन अब इस संख्या को हम क्या करते हैं कि थ्री पॉइंट वन सिक्स से कंपेयर करते हैं, यानी थ्री पॉइंट वन से अगर ये छोटा है तो इसको इसका हम कोटि मान सीधे सीधे यहीं हम कॉपी कर देते हैं, ठीक है। लेकिन ये संख्या थ्री पॉइंट वन सिक्स से अगर बड़ी है तो हम इसके मान में हम क्या करते हैं, इस यहाँ पे एक प्लस कर देते हैं, वन प्लस कर देते हैं, ठीक है। तो ten to the power minus six में हम यहाँ पे बड़ी है तो यहाँ पे क्या करते हैं कि एक प्लस कर देंगे तो हमारा option number ten to the power minus five इस करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो इस वीडियो का नौवां नंबर क्वेश्चन क्या है कि zero point zero six zero five zero में सार्थक अंकों की संख्या है।
तो फ्रेंड्स आइए समझ लेते हैं इसे ध्यान से कि जी अगर ये पॉइंट के बाद अगर कितनी भी संख्या है हम उस सार्थक अंक में काउंट कर लेते हैं, लेकिन फ्रेंड्स उसकी एक कंडीशन है कि ये जो ये जो नंबर होता है इस नंबर के पहले अगर कितने भी जीरो हो तो उसका सार्थक अंक में कोई महत्व नहीं होता है। तो इस संख्या के हिसाब से ये अगर इस यहाँ पे एक संख्या है और इसके बाद अगर कितने भी जीरो हैं तो उसको हम काउंट कर सकते हैं, लेकिन इस संख्या से पहले हम जीरो को सार्थक अंक में काउंट नहीं करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे तो यहाँ पे हम सार्थक अंकों की संख्या काउंट कर लेते हैं कि वन टू थ्री फोर, यानी चार हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, यानी इसमें इस, इस संख्या में चार सार्थक अंक है। ठीक है फ्रेंड्स, तो option number D is correct answer. अब इस वीडियो का दसवां नंबर क्वेश्चन देखिए क्या क्वेश्चन बोल रहा है कि फोर टू सेवन जीरो का कोटि मान क्या है। तो फ्रेंड्स ये जो सबसे पहले हम इसे दस के पावर में कन्वर्ट करते हैं, हम रूल हमको रूल याद है कि इसके इसे हम लिख सकते हैं four point two seven zero लिख सकते हैं इतना। तो अब देखिए फ्रेंड्स कि इसे इतना अगर लिखेंगे तो इसे ten to the power three यहाँ पे लिख देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, अब इस संख्या को मैं बोला था कि थ्री पॉइंट वन सिक्स से कंपेयर करेंगे तो थ्री पॉइंट वन सिक्स से ये भी संख्या बड़ी है, तो इस वाले संख्या में हम क्या करेंगे कि वन जोड़ देंगे, यानी ten to the power three यहाँ घात है तो इसकी घात में एक जोड़ दिया जाता है, तो इसका ten to the power four is correct answer. ठीक है, option number C is correct answer है। तो अब देखिए इस वीडियो का ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन है, देख लीजिए कि प्रकाश वर्ष मात्रक है। तो प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है? ऑप्शन क्या क्या है कि दूरी का, समय का, द्रव्यमान का या नॉन ऑफ this. ठीक है, तो ये जो फ्रेंड्स कि प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है, प्रकाश वर्ष है ये दूरी का मात्रक है। ठीक है, इससे हम क्या करते हैं कि खगोलीय डिस्टेंस को मापते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखिए फ्रेंड्स कि इस क्वेश्चन का बारहवां नंबर क्वेश्चन क्या है कि केल्विन किस राशि का मात्रक है। तो फ्रेंड्स आप जानते ही होंगे केल्विन टेम्परेचर का मात्रक है। ठीक है, अब इस इस वीडियो का लास्ट नंबर क्वेश्चन और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही है फ्रेंड्स, तो इस क्वेश्चन को आप मिस मत कीजिए, शुरू से अंत तक देखते रहिए। ठीक है, और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा। ठीक है, तो लास्ट नंबर क्वेश्चन क्या है हमारा कि पिछट त्रुटि का कारण है। ऑप्शन जान लेते हैं क्या क्या है कि पेच का सिरा घिस जाना, पेच का ढिबरी में ढीला हो जाना, ठीक है, असमान चूड़ी अंतराल या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स हम जानते हैं कि पिछड़ जो त्रुटि होती है ये ऑप्शन नंबर बी को लेके जाती है, यानी कि पेच का ढिबरी में ढीला हो जाना होता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये था हमारा पूरा सेशन। तो प्लीज़ अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, और यदि आप इस चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching this video.